Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज हम बात करेंगे MSDS के बारे में। MSDS क्या होता है, किस चीज़ के लिए यूज़ आता है, इसके क्या यूजेस हैं, इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगी। MSDS जो है वो किसी भी इंडस्ट्री में वर्क प्लेस पे बहुत ज़रूरी है इसे मेंटेन करना। अगर आप अपनी मैन्युफैक्चरिंग में कोई भी ऐसा chemical use कर रहे हैं या कोई भी ऐसी चीज़ यूज़ कर रहे हैं जिसका हैंडलिंग करना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, उसका मेंटेनेंस करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप वो चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो उसे यूज़ कैसे करनी है, उसका फ्लैश पॉइंट क्या है, fire पॉइंट क्या है, ये सारी चीज़ें दी रहती हैं जिसको कहा जाता है MSDS। ठीक है, तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगी। तो MSDS यानी कि Material Safety Data Sheet। ठीक है, इसमें क्या है, मटेरियल जो है उसकी सेफ्टी और उसकी डेटा शीट्स। ठीक है, शीट्स रहती हैं Material Safety की, डाटा शीट्स रहती हैं, जिसमें क्या होता है, उन डेटा शीट में उस मटेरियल के बारे में बताया जाता है कि ये इतना मटेरियल है, इतना टॉक्सिक है, इसकी फ्लैश पॉइंट ये है, fire पॉइंट ये है, कितना हैजार्डियस है, health पर क्या इफेक्ट करेगा, पीपीईज प्रिकॉशंस क्या लेने हैं, ये सारी चीज़ें उसमें दी रहती हैं, उसे बोलते हैं MSDS। ठीक है, अब MSDS जो है वो हमें मेंटेन तो करना पड़ेगा ना। इसके क्या रहते हैं, एक शीट रहती है जिस पे सारी चीज़ें लिखी हुई रहती हैं कि ये कौन सा मटेरियल है, इसे हैंडल कैसे करना है, कैसे इसको स्टोर करना है, ये सारी चीज़ें उस पर बताई जाती हैं। इस तरीके से जो Material Safety Data Sheet है, एक Safety Data Sheet जैसे बोल सकते हैं, इस तरीके से उसमें रहता है। जैसे कि फर्स्ट reactivity उसका हो गया, सेकंड fire हैजार्ड कितना है इसमें, जो भी मटेरियल है, health hazards कितने हैं इसमें, और मटेरियल जो है उसमें क्या क्या हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे इसमें लिखा है यूज़ नो वाटर, ठीक है, तो ये वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है, वाटर इस पर यूज़ नहीं करेंगे। तो इस तरीके की सारी चीज़ें उस पर नोट बता दी जाती हैं, नोटेड कर दी जाती हैं कि इस तरीके का मटेरियल आपको किस तरीके से हैंडल करना है, किस तरीके से स्टोर करना है। इसमें ये बताया गया है कि मतलब उससे हज़ार्ड क्या क्या हो सकते हैं, तो पूरे हज़ार्ड्स के बारे में इसमें बताया गया है कि कोई भी कोई भी मटेरियल होता है तो उसको हमें कैसे पता करना है, तो हम इस तरीके से पता कर सकते हैं। ठीक है, अब मेन काम उसका क्या होता है MSDS का, वो ये बताता है किसी भी product में कितना chemical है, इससे क्या क्या हैजार्ड हो सकते हैं, हम इससे रिस्क से रिस्क मेज़र क्या क्या कर सकते हैं, प्रिकॉशंस क्या क्या ले सकते हैं, और ये हमेशा अपडेटेड रहता है, कोई भी मटेरियल हो। इस तरीके से देखिए साइड में जो शीट्स हैं वो आपको दिख रही होंगी, इस तरीके से उसमें सारी चीज़ मेंटेन होती है कि जो भी product है उसमें chemical कितना है, ठीक है, हैजार्ड कितना हो सकता है, ये सारी चीज़ें उसमें बताई जाती हैं, आप कैसे प्रिकॉशन ले सकते हैं, ये सारी चीज़ें उसमें बताई जाती हैं। ठीक है।
तो इस तरीके की शीट से हम पता लगा सकते हैं कि इसमें कितना chemical है, कितने हज़ार्ड हैं और इसकी fire hazard risk कितनी है, रिस्क चेक कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम अगर हमें पता होगी तो हम इसका मेज़र्स और प्रिकॉशंस भी तो कर सकते हैं ना। तो इसलिए ये MSDS बनाया गया है ताकि हम पता कर सकें कि किस मटेरियल को किस तरीके से हैंडल करना है। अब MSDS जो है वो सबको पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इससे क्या पता चलता है इसमें कितना chemical है। जितने भी ऑपरेटर्स हैं उसे ऑपरेट करने वाले हैं, जो भी उस सामान से यूज़ करने वाले हैं, उसको तो पता होना ही चाहिए कि क्या हो इस सामान में क्या क्या chemical हो सकते हैं, कैसी रिस्क आ सकती हैं, ठीक है। तो इसलिए ये जो है वो सबको दिख दिखना चाहिए। इसकी MSDS sheet जो है, material safety data sheet जो है वो दिखनी चाहिए, मतलब इस तरीके से लगी होनी चाहिए कि ये मटेरियल रखा हुआ है तो उसमें शीट जो है वो दिखनी चाहिए सामने, कि जिससे कोई भी अगर उसे यूज़ करने जा रहा हो तो उसे उसके प्रिवेंशंस पता हो, सारी चीज़ें उसे पता हो। देखिए इस तरीके से आप एक डॉक्यूमेंटेशन भी मेंटेन करके रख सकते हैं या डेटा शीट आप बना सकते हैं, product नेम आप उस पर लिख सकते हैं, ठीक है। Product information हो जाएगी, फिर हज़ार्डस इंग्रेडिएंट्स क्या क्या है उसमें, physical डेटा क्या है उसमें, fire एक्सप्लोजन क्या है उसमें, उसकी reactivity क्या है, prevention measure, first aid measure, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, ये सारी अगर आप शीट बनाते हैं तो आपको खुद पता होगा कि जो भी मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं उसमें कितने हज़ार्ड्स हैं, उसकी First Aid हमें क्या लेनी है, मेज़र्स क्या क्या रखने हैं, प्रिवेंशन हम कैसे ले सकते हैं, कितनी टॉक्सिक गैस है उसमें या मटेरियल है, ये सारी चीज़ें हम मेंटेन कर सकते हैं MSDS से। क्योंकि जब हमें उसके बारे में पता होगा तो उसको हैंडलिंग करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, है ना। कोई भी चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा कि हम उससे अननोन थे इस वजह से ये एक्सीडेंट हो गया। तो MSDS जो है वो आपको पहले से उस बारे में जानकारी बता देता है कि ये मटेरियल इस तरीके का है, आपको इसे ऐसे यूज़ करना है, ये सारे प्रिकॉशंस लेने हैं, ठीक है। और साथ ही जब भी आप कोई टॉक्सिक मटेरियल या ऐसे chemical यूज़ कर रहे हो तो आपको पीपीज़ पहनना, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स पहनना बहुत ज़रूरी है। फिर पूरा प्रोटेक्शन आपको लेना होगा, पीपीज़ पहनने होंगे, जैसे कि गॉगल्स हो गया, हैंड ग्लव्स हो गए, ठीक है, इस तरीके की चीज़ें हो गई। आपको पूरा प्रॉपर पहनना होगा, उसे वेयर करना होगा, क्योंकि ये मटेरियल्स जो है, chemical जो है वो हो सकता है आपकी स्किन को हार्म कर दें। मास्क भी लगा के रखना होगा, हो सकता है उसमें से ऐसी स्मेल आ रही हो जो आपके लंग्स को ख़राब कर दे, ठीक है। इस तरीके की चीज़ें आपको नोटिस करनी होंगी कि कोई भी आप ऐसा chemical मटेरियल यूज़ कर रहे हैं तो आपको खुद ही प्रिवेंशंस लेनी होंगी।
वैसे तो उस पर सारी चीज़ें बताई जाती हैं कि आपको कैसे प्रिकॉशन लेने हैं, सारे उसके बारे में चीज़ें पता रहती है कितना हज़ार्डियस मटेरियल है, कैसे हैंडल करना है, पर बाकी चीज़ें भी ऐसी रहती हैं जिसके बारे में सबको अवेयर रहना चाहिए। कोई भी मटेरियल अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो पता होना चाहिए कि कितना हज़ार्डियस है ये, तभी तो हम खुद को बचा सकते हैं। और वैसे भी जो भी आप वर्क कर रहे हैं उसको हमेशा अपनी वर्क प्लेस पे पीपीज़ पहन के ही करना चाहिए। तो Material Safety Data Sheet जो है आपको इस तरीके से हेल्प करेगी किसी भी मटेरियल की सेफ्टी रखने में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आज आपको Material Safety Data Sheet के बारे में बताया, जैसे कि कोई भी मटेरियल आप यूज़ में ले रहे हैं तो उसको इस तरीके से सेफली यूज़ कर सकते हैं और अपने वर्क प्लेस के एक्सीडेंट्स को भी बचा सकते हैं। So thank you.